Friends, exam guru YouTube channel में आपका स्वागत है। मैं प्रदीप। आज की वीडियो हमारी क्लास ट्वेल्थ पॉलिटिकल साइंस के क्वेश्चन पेपर की है। ठीक है, ये आपको जो फाइनल एग्जाम है उसमें हेल्प देगा। अस्सी नंबर का पूरा पेपर है। ठीक है, तो इसके इस वीडियो में मैं सॉल्यूशन बताऊंगा और उसके जो अगर पीडीएफ चाहिए तो आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक मिल जाएगा आपको कमेंट बॉक्स में, और आप वीडियो को लाइक शेयर कमेंट्स कर सकते हैं। जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं करा वो चैनल को सब्सक्राइब करें। पहला क्वेश्चन है, जैसे कि आपको दिख रहा है पूरा पेपर ही है, इसमें आपके मैप वगैरह सब कुछ है। पहला क्वेश्चन दे रखा है, निम्नलिखित में कौन से काल दूसरे विश्व युद्ध का समय है? तो आपको पता है जो सेकंड वर्ल्ड वॉर था वो 1939 से लेकर के 1945 तक था। और अगर आपसे पहला पूछा जाए तो पहला जो था आपका कब था? 1914 से लेकर के 1918 तक। ठीक है, चलिए इसमें आपको पता ही होगा क्या कहते हैं, सेकंड वर्ल्ड वॉर में अमेरिका ने हिरोशिमा और परमाणु बम छोड़ा था हिरोशिमा और नागासाकी पे। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन आता है, खाली स्थान भरे फिल इन द ब्लैंक्स भरना है। क्या क्वेश्चन है? संयुक्त राज्य अमेरिका और के बीच चले वैचारिक युद्ध को शीत युद्ध कहा जाता है। तो आपको बताइए शीत युद्ध जो चला था कोल्ड वॉर, वो सोवियत संघ, यूएसएसआर और यूएसए यानी अमेरिका के बीच में चला था। तो इसमें आपका आंसर आ जाएगा क्या? सोवियत संघ। थर्ड क्वेश्चन है, किस संधि का संबंध यूरोपीय संघ के गठन से है? तो जो यूरोपीय संघ के गठन से संबंधित है वो आपकी मॉस्ट्रिच संधि है। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्थ, दक्षिण एशियाई का कौन सा देश 1968 में गणराज्य बना था? तो बना था आपका मालदीव। ठीक है, मालदीव जो था वो आपका 1968 में गणराज्य बना था। पांचवे की बात करें, पांचवा क्वेश्चन दे रखा है आपका, सार्क की स्थापना कब हुई थी? तो आपको पता है सार्क की स्थापना 1800, सार्क की स्थापना 1985, 1985 में हुई थी। ठीक है, सार्क का जो हेडक्वार्टर है वो आपका काठमांडू में है। इसका जो पहला सम्मेलन हुआ था वो आपका कहाँ हुआ था? बांग्लादेश के ढाका में। ठीक है, दोनों ही हमारे पड़ोसी देश हैं। चलिए आगे बात करते हैं, काठमांडू नेपाल में पड़ता है। छठा क्वेश्चन है कि भारत में संयुक्त राष्ट्र संघ की सदस्यता 30 अक्टूबर 1950 को प्राप्त की। ये आपको सही स्टेटमेंट बतानी है कि सही है या गलत है। ठीक है, तो आपको पता होगा कि जो भारत ने संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना 30 अक्टूबर 1945 को करी थी, ना कि 50 को। तो स्टेटमेंट गलत है आपका, 1945 आएगा। ठीक है, सातवें की बात करें, निम्नलिखित में किस देश के पास वीटो अधिकार नहीं है? तो वीटो अधिकार आपको पता है पांच देश पे है। ठीक है, जिसमें से जापान जो है उसके पास नहीं है।
आठवां बात करें, एट्थ क्वेश्चन दे रखा है, भाग्यवधु से चिर प्रतीक्षित भेंट भाषण किस नेता के द्वारा दिया गया था? तो जो ये भाग्यवधु के चिर प्रतीक्षित भेंट जो भाषण दिया गया था वो आपके दिया गया था पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा। ठीक है, किसके द्वारा दिया गया था? पंडित जवाहरलाल नेहरू। बात करें नाइन्थ क्वेश्चन, योजना आयोग की स्थापना 1955 में भारत सरकार ने एक प्रस्ताव में जारी किया था। ये कथन आपको बताना है सही है, सही है तो सेम टू सेम लिख देना है, गलत है तो उसको रेक्टिफाई करना है। तो गलत क्या है, सन गलत दिया है, वो 1955 नहीं बल्कि 1950 था मार्च में। ठीक है, और इसी के बिहाफ पर फाइव ईयर प्लान तैयार किए जाते थे। बात करें दसवां क्वेश्चन, नीति आयोग का गठन कब हुआ था? तो आपको पता है नीति आयोग योजना आयोग के स्थान पर आया था। पहली पंचवर्षीय योजना एक अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन में बनी थी और इस लास्ट की जो बारहवीं पंचवर्षीय योजना थी वो 2017 में ख़त्म होनी थी, 2012 में बनी थी। ठीक है, परंतु क्या हुआ, एक जनवरी 2015 को नीति आयोग बना दिया गया योजना आयोग के स्थान पर। नीति आयोग में पदेन अध्यक्ष कौन होता है? तो नीति आयोग के जो पदेन अध्यक्ष होते हैं वो आपके पीएम होते हैं, प्रधानमंत्री, जो कि वर्तमान में नरेंद्र सिंह मोदी हैं। नीति आयोग ने किस आयोग का स्थान लिया है? तो अभी मैंने आपको बताया था नीति आयोग ने किसका, योजना आयोग का स्थान लिया है। ओके, क्वेश्चन थर्टीन, पंचशील का सिद्धांत भारत की विदेशी नीति का एक प्रमुख बिंदु है। ये स्टेटमेंट गलत है या सही है, आपको ये बताना है। तो पंचशील का सिद्धांत भारत के विदेशी नीति का एक प्रमुख बिंदु है, ये स्टेटमेंट पूर्ण रूप से सत्य है, यानी कि आपका सही है ये। बात करें फोर्टीन क्वेश्चन की, पंचशील के सिद्धांत पर हस्ताक्षर किस वर्ष हुए थे? तो जो पंचशील का सिद्धांत था उस पर हस्ताक्षर उन्नीस सौ चौवन में नेहरू द्वारा किए गए थे। उस समय भारत के प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू थे। ठीक है, अगला है, दिए गए कथन को सही अथवा गलत लिखिए। ये कथन आपको बताना है सही है या गलत है। अगर सही है तो पूरा सेम उतार दो, गलत है तो उसको सही करो। कुडनकुलम परमाणु ऊर्जा संयंत्र भारत और अमेरिका के बीच सहयोग से स्थापित किया गया था। तो आपको पता है नहीं, ये अमेरिका के सहयोग से नहीं बल्कि किसके सहयोग से किया गया था? रूस के सहयोग से। जो आपका कुडनकुलम परमाणु ऊर्जा संयंत्र है वो भारत और रूस के सहयोग से स्थापित किया गया था। ओके, अगला है आपका सोलहवां क्वेश्चन, भारत द्वारा प्रथम परमाणु प्रशिक्षण किस स्थान पे किया गया था? तो आपको पता है भारत द्वारा प्रथम परमाणु प्रशिक्षण किया गया था पोखरण में। इस पर मूवी भी बनी है, जो कहाँ पर पड़ता है? राजस्थान पे।
ठीक है, राजस्थान पे पड़ता है। तो यह आपका सेक्शन ए कंप्लीट होता है। आगे आपका सेक्शन बी है, ये आपको दे रखा है निम्नलिखित गद्यांश को ध्यान से पढ़े और इस पर आधारित निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो ये आपको पूरा पढ़ना है और उसके बिहाफ पे फिर क्या करने हैं, आंसर देने हैं। ठीक है, मैं आपको इसके आंसर बता देता हूँ, आप नोट कर लेना। पहला जो दे रखा है, इस गद्यांश में किस क्षेत्र को इंगित किया गया है? तो इस गद्यांश के अंतर्गत दक्षिण एंड इस गद्यांश के अंतर्गत दक्षिण एशिया को इंगित किया गया है। ठीक है, ऑप्शन नंबर हो जाएगा आपका सी। बात करें अगला, किन दो देशों के बाहर की शक्तियों के रूप में संदर्भित किया गया है? तो इसमें अगर बात करें दो शक्तियों के देशों में जो संदर्भित किया गया है वो चीन और संयुक्त राज्य अमेरिका, ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, ऑप्शन नंबर क्या है, चीन और संयुक्त राज्य अमेरिका, ऑप्शन नंबर ए दे रखा है, चीन और संयुक्त राज्य अमेरिका, ए हो जाएगा। बात करें 17.3 का, कौन से दो देश एशिया महाद्वीप के दो बड़े देश हैं? तो जो सबसे बड़े देश हैं आपको पता ही है, भारत और चाइना ही, दोनों की पॉपुलेशन सबसे ज़्यादा हाई है और इकोनॉमी भी लगभग एशिया में सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। सत्रहवें का जो लास्ट है फोर्थ पार्ट, पाकिस्तान के साथ चीन की रणनीति साझेदारी किस देश के लिए एक बड़ी अड़चन है? पाकिस्तान के जो जो चीन की राज, राजनीतिक साझेदारी है वो सबसे बड़ी अड़चन है भारत के लिए, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा ए, भारत। अठारहवां क्वेश्चन दे रखा है, इसको भी आपको ऐसे ही करना है, इसमें पढ़ना है, उसके बाद फिर इसके आंसर देने हैं। आसियान की स्थापना कब हुई थी? तो आपको पता है आसियान की स्थापना 1967 में हुई थी, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। बात करें आसियान का पूरा नाम क्या है, तो आसियान का पूरा नाम है association of South East Asian Nation. ठीक है, association of South East Asian Nation, यानी कि आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। उसके बाद बात करें तीसरा क्वेश्चन, इसका थर्ड पार्ट दे रखा है, आसियान का उद्देश्य क्या है? तो जो आसियान है उसका उद्देश्य क्या दे रखा है, उसका उद्देश्य आसियान राज्यों के भीतर एक साझा बाजार और उत्पाद तैयार करना, आसियान राज्यों के भीतर सामाजिक और आर्थिक विकास में मदद करना। दोनों ही ऑप्शन है, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा सी। आगे बात करें कौन से देश आसियान के साथ मुक्त व्यापार क्षेत्र में बातचीत करने के लिए पहले ही तेजी से आगे बढ़ चुका है, तो वो अमेरिका और चाइना है, आपका ऑप्शन हो जाएगा ए। ठीक है, यह आपका सेक्शन बी खत्म होता है, अब आपके 19 शुरू होता है। ठीक है, ये जो दो ध्रुवों विश्व से क्या अभिप्राय, इसका अंत कब हुआ? तो पता है दो ध्रुव जो होते हैं इसमें क्या होता है, पूंजीवाद अर्थव्यवस्था और समाजवाद अर्थव्यवस्था से संबंधित है। इसका अंत 1991 में हुआ था।
ठीक है, तो इसका आंसर ये लिखना है आपको। उसके बाद बात करें वर्तमान में सत्ता के नए केंद्र कौन से माने जाते हैं। वर्तमान में सत्ता के नए केंद्र आपका यूरोपीय संघ, आसियान, दक्षिण, ब्रिक्स, जो ये ऑर्गेनाइजेशन बनी है वो मानी जाती है। ठीक है, अगला बात करें स्वतंत्रता के समय देश के प्रमुख तीन प्रमुख चुनौतियाँ कौन सी थी। जब भारत को फ्रीडम मिली थी उस समय मुख्य रूप से जो चुनौतियाँ मिल रही थी वो देश को एकता के सूत्र में बात रखना, कैसे कंट्री को आपस में यूनिटी बनाई जाएगी, लोकतंत्र स्थापित करने की समस्या आ रही थी और विकास से संबंधित भी समस्याएँ आ रही थी। अगला क्वेश्चन बात करें बाईसवें की। बाईसवां दे रखा है आपको राष्ट्रीय आपातकाल के दो प्रभाव लिखिए। तो राष्ट्रीय आपातकाल जो थे पहला सत्ता का विकेंद्रीकरण हो गया था क्योंकि सरकार के हाथों में पावर आ गई थी और मौलिक अधिकार निलंबित कर दिए गए थे। ठीक है, इसके ऑप्शन वाली बात करें तो ऑप्शन में दे रखा है केंद्रीय स्तर पर गठबंधन सरकार का युग कब शुरू हुआ, राजनीतिक गठबंधन से क्या अभिप्राय है। तो इसमें क्या था, 1989 में ये शुरू हुआ था। ठीक है, जिसमें दो या दो से अधिक पार्टियों को मिलाकर सरकार बनाने के लिए प्रयास करना गठबंधन कहलाता है। बात करें तेईसवें क्वेश्चन की, तो तेईसवां क्वेश्चन है, अब आपके चार चार नंबर के हैं, ये सारे लॉन्ग क्वेश्चन हैं। ठीक है, स्वतंत्रता के शुरुआती दशकों के दौरान कांग्रेस पार्टी के प्रभुत्व के क्या कारण थे, कोई चार कारण आपको बताने हैं। तो आपको पता ही है शुरुआती दशकों में दौरान जो कांग्रेस पार्टी के प्रभुत्व थे वो कांग्रेस की स्थापना ही आपको पता है 1885 में हुई थी। ठीक है, 28 दिसंबर अठारह सौ पचासी ए ओ ह्यूम ने करी थी। यह आपकी गोकुलधाम संस्कृत कॉलेज कहाँ पे हुई थी, बॉम्बे में। ठीक है, और उसके बाद इसके जो चार कारण थे, सबसे पहले लोकप्रियता थी पार्टी की, क्योंकि इकलौती पार्टी थी उस समय। ठीक है, इसमें जवाहरलाल नेहरू जैसे और भी महान नेता माने जाते थे। दूसरा, स्वतंत्रता आंदोलन की विरासत और लोगों के अधिकारों के लिए कांग्रेस जो अंग्रेजों के खिलाफ लड़ रही थी। तीसरा कारण अगर हम देखते हैं तो कांग्रेस का नेटवर्क जो था बहुत बड़ा था। ठीक है, ये मीटिंग वगैरह करते ही रहते थे। चौथा, कांग्रेस के पास स्वतंत्र भारत के प्रथम चुनाव से लड़ने तक बहुत सारा एक्सपीरियंस था, उसमें सारे नेता थे और साथ ही साथ में ब्रिटिश शासन के दौरान भी पार्टी जो थी वो प्रांतीय चुनाव से चुनाव वगैरह लड़ती रहती थी। तो ये सारे चार कारण थे जिसकी वजह से प्रभुत्व में आई थी। ठीक है, उसके बाद बात करें चौबीसवां, भारतीय राजनीति में राम मनोहर लोहिया का क्या योगदान है। तो उनकी सोशलिस्ट पार्टी थी। 1948 के बाद इन्होंने अपनी पार्टी को यूनाइटेड सोशलिस्ट पार्टी के संस्थापक के रूप में सदस्य बन गए थे। उसके बाद लोकसभा सदस्य भी वो रहे हैं, चुनाव भी लड़े हैं वो 1963 से 67 तक। ओके, तो ये 1963 से लेकर के 67 तक, 1963 से 67 तक, 1967 तक ये संसद भी बने रहे थे। ठीक है, उसके बाद ये समाजवाद के सिद्धांत को लेके चलते थे। ठीक है, लोकतंत्र में समानता वगैरह इनका जो था ये अपना योगदान देते थे। और गैर कांग्रेसी होने के नाते भी ये जाने जाते थे, ठीक है, इन्हें गैर कांग्रेसी भी बोला जाता था। तो ये सब इनकी नीतियाँ थी। बात करें भारत में 1975 में आपातकाल लागू किए जाने के आर्थिक पृष्ठभूमि का वर्णन करो। तो जो आर्थिक पृष्ठभूमि थी, आपातकाल लगा था, वो आपको पता ही है कि जो पूर्वी पाकिस्तान में शरणार्थी थे वो सीमाओं से 80 लाख लोग पहुँच गए थे, जिससे वित्तीय बोझ माना गया था, ठीक है। उसके बाद सेवेंटी सेवेंटी वन में युद्ध हो गया भारत पाकिस्तान का दिसंबर के समय। उस समय भारत की पंचवर्षीय योजना जो थी वो भी एकदम डगमगा गई थी, फाइव ईयर प्लान जो योजना आयोग के अंतर्गत बनती थी। तेल की कीमतों में वृद्धि हो चुकी थी, दुनिया को बहुत बड़ा झटका लग चुका था, मानसून की भी विफलता थी, ठीक है। कृषि उत्पादकता में बहुत ज़्यादा गिरावट हुई थी, लगभग माना जाता है आठ परसेंट की गिरावट हुई थी बहत्तर तिहत्तर में। औद्योगिक उत्पादनों में भी कमी आई थी, सरकारी कर्मचारियों को वेतन नहीं दिया जा रहा था, और मुद्रास्फीति यानी कि हमारे देश की जो कीमतें थी वो बहुत तेज़ी से बढ़ गई थी। तो ये सारे कारण थे जिसकी वजह से क्या हुआ, आपातकाल को लगाना पड़ा, ठीक है। अगला है महाशक्तियों के छोटे देशों के साथ गठबंधन बनाने के कोई चार कारण बताओ। तो पहला था आपका कि जो प्राकृतिक कारण थे, जैसे बड़े छोटे देशों में प्राकृतिक साधनों को प्राप्त करने के लिए तेल, खनिज या और अन्य पदार्थ, ये लोग बड़े-बड़े कंट्रियों के साथ जुड़ जाते थे। दूसरा बात करें, सेना को संचालित करने के लिए भूमि अपनी सेना को आगे बढ़ाने के लिए महाशक्तियों को इन देशों के मार्ग की आवश्यकता होती थी। सैन्य अड्डा बनाने के लिए इनकी आवश्यकता होती थी ताकि हथियार वगैरह स्टोर किया जा सके, और वित्तीय सहायता के लिए भी इनकी आवश्यकता होती थी। तो इसलिए ये लोग क्या करते थे, बड़े-बड़े कंट्रियों के साथ जुड़ जाते थे, ठीक है। इसका ऑप्शन वाला लिए गुटनिरपेक्ष आंदोलन के कोई चार प्रमुख कारण बताओ। तो महाशक्तियों का दबाव था, दोनों महाशक्तियाँ एक दूसरे में होड़ थी कि उनकी तरफ आना चाहिए, ठीक है। और उसके बाद आपका बात करें तो स्वतंत्र विदेशी नीति थी। तो ये सारे कुछ ऐसे कारण थे जिसकी वजह से ये सब हो रहा था, ठीक है। उसके बाद बात करें सत्ताईसवां क्वेश्चन आपका, मंडल कमीशन की प्रमुख सिफारिशों का वर्णन करो। तो ये आपको पता है विद्येश्वरी प्रसाद मंडल जो थे समाजवादी नेता, 1967, 1967 से लेकर के 1977 तक संसद में सदस्य रह चुके थे, और इन्होंने 1978 में विद्येश्वरी प्रसाद मंडल की अध्यक्षता में अन्य पिछड़ा आयोग की स्थापना करी थी। उन्नीस सौ तिरासी में पेश किया गया था और नब्बे में वीपी सिंह की सरकार ने इस रिपोर्ट को क्या करा था, लागू करने की घोषणा कर दी थी, ठीक है, जिससे अन्य पिछड़े वर्गों की पहचान हो सके, जैसे अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति अलावा पिछड़ा वर्ग, ठीक है। और ओबीसी को सत्ताईस परसेंट आरक्षण भी दे दिया गया था शैक्षिक संस्थान में, ठीक है। तो ये था आपका इसका आंसर। अब बात करें आपका अगला क्या है, ई सेक्शन। ई सेक्शन की बात करें, ई सेक्शन में आपको जैसे कि दिख रहा होगा मैप है ये, ठीक है, जो इसमें आपको भरना है, ठीक है। तो इसमें क्या भरना है, मैप को देख करके आपको इसमें ये रहा मैप और इसमें आपको भरना था, ठीक है। तो इसमें क्या है, आपको जैसे मैं प्लेस दिखा देता हूँ, ये ए बी सी, ये थोड़ा छोटा कर देता हूँ मैं ताकि पूरा मैप आ जाए। ये देखिए, इस मैप में बात करें, ठीक है, तो इस मैप में आपको दे रखा है सी, सी क्या है आपका? आंध्र प्रदेश। ई क्या है आपका? ई आपका है जम्मू कश्मीर। उसके बाद डी आपका पंजाब, और ए आपका क्या है? गुजरात, और बी क्या है आपका? मणिपुर। ठीक है, ये तो हमने जगह देख ली है। अब ढूँढने क्या थे, जैसा इन्होंने पहले बोला है क्या सरदार पटेल का गृह राज्य कहाँ है, तो उनका गुजरात में है। पहला ऑप्शन गुजरात पे टिक कर दोगे आप ए पे। उसके बाद है पोट्टी श्री रामू श्री रामलू से संबंधित राज्य, तो ये पता है आंदोलनकारी थे, इन्होंने आंध्र प्रदेश की डिमांड करी थी, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका आंध्र प्रदेश। उसके बाद वह राज्य जहाँ शासक बोधचंद्र सिंह थे वो मणिपुर, मणिपुर में थे। उसके बाद बात करा जाए वह केंद्र शासित प्रदेश जहाँ 370 निरस्त कर दिया गया है, जम्मू कश्मीर पैंतीस से हटा दिया गया है बीजेपी सरकार द्वारा। और उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत पाकिस्तान के विभाजन से प्रभावित हुआ राज्य था पंजाब। ठीक है, तो ये आपका क्वेश्चन था। अगला है, बात करें 19 की, तो 19 क्वेश्चन देखिए, जो 29 क्वेश्चन है आपका, इसमें दिया गया दिए गए कार्टून को ध्यानपूर्वक पढ़िए और नीचे प्रश्नों के उत्तर दो, 40 शब्दों से अधिक नहीं देना है। ठीक है, कार्टून दिख रहा है, कार्टून ही आपको देख के पता लग रहा होगा, यहाँ पे चाइनीज़ है और ये चाइनीज़ वॉल है और इंडियन। देखिए इस कार्टून में दर्शाया गया कौन सा भाग चीन से संबंधित है, तो चीन की जो दीवार है वो आपकी ड्रैगन को शो कर रही है। ठीक है, पहला ऑप्शन हो जाएगा आपका क्या कि चीन की दीवार तथा ड्रैगन, इसमें दिख रहा है हमें। दूसरा बात करें कार्टून के आधार पर चीन की शक्तियों का आकलन करना था, तो जब से सुधार आरंभ हुआ है, जब से लेकर के अब तक चाइना बहुत ही तेज़ी से गति करता जा रहा है, उसकी इकोनॉमी बहुत ही तेज़ी से डेवलप्ड हो रही है, विकसित हो रही है। ठीक है, उसके बाद बात करें इसमें कि लगभग 2040 तक सबसे बड़ी इकोनॉमी बनने का ये अनुमान लगाया गया है। उसके बाद बात करें चीन विश्व की अगली महाशक्ति हो सकता है, इस कथन को दो तर्क देकर न्योचित ठहराएँ। ठीक है, तो इसमें जैसे आपको तीसरा दे रखा है कि जनसंख्या, भूमि, साधन, क्षेत्र, स्थिति, राजनीतिक प्रभाव के कारण इसमें बहुत ही तेज़ी से वृद्धि होती जा रही है। ठीक है, अगला ये आपका दे रखा है दृष्टिहीन बालकों के लिए। आगे आता है सेक्शन एफ। सेक्शन एफ जो है आपका ये लास्ट सेक्शन है। पूर्व सोवियत संघ के अधिकांश गणराज्य संघर्ष तथा तनाव से जूझते रहे, उदाहरण सहित बताओ। तो आपको पता ही है कि जो उत्तर पूर्व सोवियत संघ थे, अधिकांश गणराज्य संघर्ष की आकांक्षा वाले क्षेत्र में थे। इन देशों ने प्राय गृह युद्ध तक बंगाल को झेला था। मानव अधिकारों का व्यापार उल्लंघन हुआ था।
राजनीतिक रूप से अस्थिरता का माहौल फैला था और कई जगहों पे क्या हुआ था, जातीय संघर्ष भी देखने को मिले थे। ठीक है, तो उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद युगोस्लाविया के कई प्रांतों में बट गया था और इससे आपके बोस्निया, हर्ज़गोविना, स्लोवेनिया और क्रोएशिया ने अपने आप को स्वतंत्र घोषित कर दिया था। तो इसका ये था। आपातकाल के दौरान कौन से देशों को किस प्रकार लोकतंत्र संकट उत्पन्न हुआ, ये बताना है आपको। तो सबसे पहले बात, मौलिक अधिकारों का निलंबन कर दिया गया था, हटा दिए गए थे। मीडिया जनसंचार के माध्यम से आपातकाल का बहुत बड़ा प्रभाव पड़ा था। विपक्ष पर राष्ट्रीय आपातकाल का बुरा प्रभाव पड़ा था, जेल में डाल दिया गया था अधिकतर लोगों को। सरकार ने राष्ट्रीय स्वयंसेवक आरएसएस जो है उसको क्या करा था, प्रतिबंध कर दिया था। सरकार ने निवारक नज़रबंदी कर दी थी। और फिर आपातकाल के दौरान उन्नीस सौ छिहत्तर में बयालीसवां संविधान संशोधन पारित किया गया था, आपको पता ही है, ठीक है, जो कि पहली बार हुआ था। तो यह था इकतीस। अगला बात करें बत्तीसवां क्वेश्चन आपका जो दे रखा है, ठीक है, बत्तीसवां क्या है कि वैश्वीकरण का विश्व पर क्या आर्थिक प्रभाव पड़ा। तो वैश्वीकरण जो होता है एक कंट्री से दो कंट्री के बीच में ट्रेड के थ्रू कोऑर्डिनेशन बनाना होता है। वैश्वीकरण एक देश से दूसरे देश में व्यापार के थ्रू जोड़ना होता है। वैश्वीकरण हमें देशों के सभी साधनों का एक साथ रखने की अनुमति देता है। यह प्रत्यक्ष विदेशी निवेश और तकनीकी नवाचार को बढ़ाने में मदद करता है। एफडीआई के कारण एक देश के बुनियादी ढांचा बेहतर तैयार करता है, यह इसका सबसे बड़ा इफेक्ट है। ठीक है, तो आई होप आपको इससे क्लियर हुआ होगा। ये आपका लास्ट क्वेश्चन था आज का। तो फ्रेंड्स, ये हमने आज का पूरा पेपर सॉल्व करा। इसमें अगर आपको कोई डाउट हुआ तो आप मुझे बताइएगा, और आपको इससे रिलेटेड अगर इसकी आंसर की चाहिए तो आप मुझे बता दीजिएगा, उसकी वीडियो मैं बना दूंगा और अपलोड कर दूंगा। ठीक है, तो ओके, मिलते हैं फिर अगली वीडियो में। आज के लिए इतना ही। Have a nice day, bye.